इन मार्गों पर कुल 132 पुलों की श्रंखला बनेगी, जिसमें 25 हाइफलर्ड लेवल ब्रिज और 107 मैनर ब्रिज शामिल है। तेरा बाइपास कई शहरों को जाम फ्री बना देंगे। चार धाम क्षेत्र की नदियां और हिम गिरी का पानी सडकों की बरबादी में एहम भूमिका निभाते हैं। जगह जगह रिवर प्रोटेक्शन वॉल 3889 कलवर्ड राज मार्गों की सुरक्षा का हल बनेंगे। पागल नाला, लांबा गड़ जैसे 38 लैंड स्लाइड स्पॉट पर स्टील जाली, सॉयल नेलिंग, गैवियन वॉल, स्क्वाइर मैस वेजिटेशन, जियो सिंथिक ट्रीटमेंट की आधुनिक तकनीक का उप्योग होगा। देव प्रयाक जैसे 3 सिंकिंग जोन का ट्रीटमेंट भूस खलन से सड़कों को सुरक्षित करेगी, 4 वायडक्ट का निर्मान होगा। जिसमें मरीन पॉइंट रिवर वायडक्ट तथा सोन गंगा अलकननदा नदी के पानी से सोन गंगा की 775 मीटर लंबी माउंटेंट वायडक्ट राजमार्ग को 25 मीटर उंचा पहुचा देगी। दो महत्वपून टनल भी विक्सित होंगी। 5 किलोमीटर सिल्क यारा बैंड टनल 25 दशमलव 5 किलोमीटर अंतर को कम कर देगी और परियावरन अनुकूल बना देगी। पेट्रोल और डीजल की बड़ी बचत के साथ कभी धकान से चूर करने वाली ये यात्रा अब केवल 10 मिनिट की प्रदूशन मुक्त सुखदाई यात्रा बन जाएगी। जगह जगह इमजेंसी ले बेज विक्सित होंगी जो परिशानी भरी यात्रा को आनंद मई बनाएंगी। चार धाम यात्रा सभी मौसम में सुगम एवं आनंद मई बनाने के लिए 18 रोट साइड एमिनिटीज, 145 बस बेज भी विक्सित होंगी। नौ ट्रक बेज क्षेत्र के व्यवसाय उन्नती में एहम भूमी का निभाएंगी। वर्ष 2020 तक इस प्रोजेक्ट को पूरा करने का लक्ष है भूमी अधीग्रहन। और प्रभावित लोगों का पुनरवास भी इस प्रोजेक्ट का हिस्सा है। प्रोजेक्ट की उपलब्धियों में शामिल है एक्सिडेंट स्पोट एवं दुरघटनाओं के आंकड़ों में उल्लेखनिय कमी। खत्रे की सूचना वाले बोड जन सुविधा के पत दर्शक बनेंगे। जो तीर्थ यात्रियों एवं परेटकों में सुरक्षित यात्रा के विश्वास को कई गुणा बढ़ाएंगे। हजारों युवाओं को रोजकार, चीन से सटी भारती सीमा को सुरक्षा और यात्रा के समय में 30 से 40 प्रतिशत कमी। चारधाम राजमार्क विकास परियोजना, उत्तराखन राज्य की आर्थिक एवं सामाजिक उन्नती तथा पहाडिक शेत्रों के विकास में मील का पत्थर साबित होगी।